हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल dcheftastics में। तो दोस्तों, आज जो रेसिपी हम लेके आए हैं वो बहुत ही कॉमन रेसिपी है। मींस कि आप कोई पार्टी हो जहाँ पे नॉनवेज बनता हो, कोई शादी हो या आप रेस्टोरेंट भी जाते हैं तो सबसे पहले आपके मन में यही ख्याल आता है कि चलो ये ऑर्डर करते हैं, और ये है butter chicken. तो चलिए ये बनाना स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी butter chicken. बट दोस्तों, उससे पहले आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और ये बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सारी लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने लिया है आधा किलो चिकन, जिसमें हम सॉल्ट डालेंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़ा सा नींबू, और इसको अच्छे से मिक्स करके हम 15-20 मिनट के लिए रख देंगे। ये हमारी फर्स्ट मैरिनेशन है, इससे इसमें नमक अच्छे से चला जाएगा। अब इसको हमने निकाल लिया 15-20 मिनट बाद। अब इसको स्क्वीज़ करके हम छोड़ देंगे। और दूसरे बाउल में हमने लेना है मस्टर्ड ऑयल, जो कि हमने पहले पका लिया था अच्छे से, जला के ठंडा कर लिया है। और इसमें अब डालेंगे हम रेड चिली पाउडर। अब देखिए, अगर हम ये करते हैं तो हमें फूड कलर यूज़ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। सी the colour. अब इसमें हम अपना कर्ड ऐड कर देंगे और कर्ड के साथ ही हम थोड़ा सा नींबू और आधा चम्मच हम यहाँ पे हल्दी ऐड करेंगे, एक चम्मच कोरिएंडर पाउडर, एक चम्मच हम ऐड करेंगे क्यूमिन पाउडर, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए दोस्तों, ये मिक्स हो गया है। तो अब हम इसको मैरिनेट कर लेते हैं और मैरिनेट करने के बाद मिनिमम 2 आवर्स के लिए हम इसको रेफ्रिजरेटर में रख देंगे। तो आइए देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। हमें चाहिए चॉप अनियन, ऑयल, जिंजर और garlic, chop green chillies, cream, butter, cashew nuts और 6 छोटी इलायची ली हैं, बड़ी इलायची, दालचीनी, लौंग, जावित्री, bay leaf, red chilli powder and salt. और हमने लिए हैं चॉप टमाटोज़। तो ये हमने पैन रख लिए, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालना है ताकि हमारा बटर जले ना। उसके बाद हम बटर डालेंगे यहाँ पे 3 टेबलस्पून।
और जैसे ही हमारा बटर थोड़ा गर्म हो जाएगा, इसमें हम अपने जो खड़े मसाले हैं सारे वो ऐड कर देंगे बारी बारी। बे लीफ, जावित्री, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, इसको डाल के हम अच्छे से भून लेंगे लौंग। तो जैसे ये भुन जाते हैं हम इसमें ऐड कर देंगे अपने अनियंस और इसको भी अच्छे से पका लेंगे। तो अनियन जैसे ही हो जाते हैं हमारे थोड़े, हम इसमें अपने जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिलीज डाल के भी भून लेंगे। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट, और इसको भी 1-2 सेकंड हम भून लेंगे। और साथ ही अपने टमाटर, चॉप टमाटर जो हमने लिए थे वो ऐड कर देंगे और इसको भी पका लेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पे 1 चम्मच शुगर ऐड कर देंगे, जिससे कि हमारे टमाटर जो हैं वो एसिडिक नहीं रहेंगे और थोड़ा सा मिठास भी आ जाएगी ग्रेवी में। तो अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से पका लेंगे टमाटर को, और इसमें अपने कैश्यू नट्स ऐड कर देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया भी यहाँ पे डाल देंगे, इसका फ्लेवर बड़ा अच्छा आता है। और उसको हिलाते हुए थोड़ा पकाएंगे और इसको हम 3 से 4 मिनट के लिए ढक के रख देंगे, या जब तक हमारे टमाटर पक नहीं जाते। तो देखिए अब हमारे टमाटर पक चुके हैं। तो अब हम इसको ठंडा कर लेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे और ग्राइंड करके एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। सो देखिए फ्रेंड्स, हमने ग्राइंड कर लिया है। अब इसको हम एक पतली सी छलनी में छान लेंगे ताकि जो हमारा गरम मसाले के पीसेस हैं वो बिल्कुल लग जाए, हमारी ग्रेवी बिल्कुल स्मूथ बाहर आ जाए। और ये करने के बाद हम देखिए क्या करते हैं, हमने पैन लेना है और अपना चिकन जो है उसको फ्राई कर लेते हैं। और यहाँ पे अपना चिकन हम फ्राई कर लेते हैं। दोस्तों इसमें वैसे तंदूरी चिकन यूज़ होता है, तो वो तंदूरी इफ़ेक्ट लाने के लिए हमने ये देखिए, ये हमने कोल एक रख दिया है गैस पे, यही देगा तंदूरी इफ़ेक्ट हमारे चिकन को।
तो बाउल में हमने चिकन रख लिए, उसमें रख दी है कटोरी और उसमें रख दिया है कोल। आप यहाँ बटर भी यूज़ कर सकते हैं, मैं देसी घी यूज़ कर रहा हूँ। तो देसी घी डाल के इसको ढक के हमने 15-20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। पैन लेते हैं वही जो हमने चिकन फ्राई किया था, उसमें मैंने छोटी इलायची डाल दी है और ऐड करेंगे इसमें अपने chop ginger and chop green chillies और इसको अच्छे से भून लेंगे। तो जैसे ही ये भुन जाते हैं हम यहाँ पे अपनी जो ग्रेवी छानी थी उसको ऐड कर देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सो दोस्तों, अब हम इसको कवर करके रख देंगे 6 से 7 मिनट के लिए। तो अब देखिए इसमें बॉयल आ गया है। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे 1 tablespoon coriander powder, red chilli powder 1 tablespoon, cumin powder 1 tablespoon और सॉल्ट, वो अपने टेस्ट के हिसाब से आप डाल लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हमने गैस स्लो करके इसमें थोड़ी सी क्रीम डालनी है और उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, कितनी सिल्की लग रही है ग्रेवी। बस अब ऐड कर देंगे इसमें अपना चिकन और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। और चिकन डालने के बाद हमने रोस्ट की थी अपनी कसूरी मेथी, उसको क्रश करके डाल दिया है। और अब हम इसको ढक के 5 से 6 मिनट और पका लेंगे। सो दोस्तों देखिए, ये हमारी ग्रेवी पक के तैयार हो चुकी है, चिकन हमारा रेडी है बिल्कुल। तो इस स्टेज पे हम और बटर इसमें ऐड कर देंगे क्योंकि ये butter chicken है, और ग्रीन कोरिएंडर ऐड कर देते हैं। और देखिए ये हमारा butter chicken बिल्कुल तैयार है। तो चलिए आइए इसको गार्निश करके। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको ऐसी रेसिपीज़ मिलती रहें। धन्यवाद।